हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। सो गाइस, हमारी सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे पॉलिटी के क्वेश्चंस। आज का जो है ये पार्ट टू होने वाला है। तो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। बेसिकली आज का जो हमारा टॉपिक होगा इसमें हम मेजरली जो है डिस्कस करेंगे सिटीज़नशिप को, नागरिकता के बारे में। सो, हर एग्ज़ाम में आप देख सकते हैं फंडामेंटल राइट से सिटीज़नशिप से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक के आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। सो आई होप वीडियो आपको पसंद आए, इसे जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe करना नहीं भूलेगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। एंड गाइज, हमारा जो ई बुक है इसमें आठ हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। पिछले डेढ़ साल का करंट अफेयर है, पिछले बीस सालों में हर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस यहाँ पर ऐड किए गए हैं। रेलवे, एसएससी, बैंकिंग सभी एग्जाम्स में आपको हेल्प करेगा। सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी वन रुपीज़ में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर के इसे परचेस कर सकते हैं। सो गाइज, सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता के बारे में अगर हम बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट सेकंड में जो है प्रावधान है नागरिकता का, यानी कि सिटीजनशिप का, ठीक है। इसके अलावा सिटीजनशिप के बारे में बात करें तो आर्टिकल फाइव से लेकर के इलेवन, आर्टिकल फाइव से लेकर के इलेवन नागरिकता हमें मिलेगा। इसके बाद हमारा इंडियन सिटीजनशिप एक्ट कब आया है, नाइनटीन फिफ्टी फाइव में आया है। और इसके अलावा हम आर्टिकल्स में देखेंगे कि किन किन तरीके से जो है सिटीज़नशिप एक्वायर किया जा, की जा सकती है, ठीक है ना। इंडियन सिटीज़नशिप को हम किस तरीके से ले सकते हैं, एक्विजिशन। इसके अलावा आगे हम देखेंगे टर्मिनेशन ऑफ द सिटीज़नशिप, तो इंडिया में क्या क्या प्रोविज़न है regarding the termination of the citizenship. इसके बाद जो सिंगल सिटीज़नशिप है तो इसके बारे में बात करेंगे, हमने कहाँ से ली है, ब्रिटेन से ली है, है ना। इसके अलावा जैसे कि बात करें कुछ फेडरल स्टेट्स हैं लाइक यूएसए है, स्विट्ज़रलैंड है, यहाँ पर डुअल सिटीज़नशिप हमको मिलती है, ठीक है। यहाँ पर एक नेशनल सिटीज़नशिप होता है और दूसरा होता है सिटीज़नशिप ऑफ द स्टेट, जिस किसी भी स्टेट में वो व्यक्ति रह रहा होता है, ठीक है। इसके अलावा सिटीज़नशिप एक्ट के बारे में हम बात करेंगे तो अभी हाल ही में अमेंडमेंट हुआ है दो हज़ार उन्नीस में जो बिल आया था उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर एन आर आईज़ क्या होते हैं, ठीक है ना, non resident of India, P I O person of Indian origin. इसके अलावा पी आई ओ के बारे में हम बात करेंगे, person of Indian origin card, है ना। इसके अलावा overseas citizenship of India scheme क्या है। सो ये सब कुछ आज ही हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिएगा सभी के साथ, ताकि सभी तक ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए। सो जैसे कि मैंने आपको बताया, आर्टिकल फिफ्टीन से लेकर के इलेवन तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या दिया गया है, किस चीज़ से संबंधित है, तो ये है नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप, है ना। आर्टिकल फाइव जो है वो बताता है हमें क्या, सिटीजनशिप के बारे में। फाइव से लेकर के इलेवन तक डिफरेंट डिफरेंट हमको वो मिल जाएंगे। इसके अलावा हम बात करें article five confers citizenship on a every person having his domicile in India. अब क्या क्या किस किस तरीके से हम इसको ले सकते हैं, तो पांच, पांच वेज हैं। तो हम देखेंगे बाय बर्थ, जन्म से, बाय डेसेंट यानी कि वंश से, बाय रजिस्ट्रेशन तो रजिस्ट्रेशन के थ्रू, बाय नेचुरलाइजेशन तो कुछ नेचुरलाइजेशन का तरीका होगा, एप्लीकेशन दे सकते हैं, इसके बाद गवर्नमेंट अगर उसको एक्सेप्ट कर लेती है तो फिर हमें सिटीजनशिप मिल जाएगी। इसके अलावा इनकॉर्पोरेशन ऑफ अ टेरिटरी, तो इंडिया का अगर कोई कंट्री कल को हम क्या करें उसको हमारे देश का, इंडिया का पार्ट बना लें, तो वहाँ के जो सिटीजन सिटीजन्स हैं उस जगह के, तो उनको ऑटोमेटिकली क्या मिल जाएगी, सिटीजनशिप मिल जाएगी इंडिया की। तो ये पांच तरीके होते हैं जिनके बारे में फर्दर हम डिस्कस करेंगे। भारतीय संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है, तो पार्ट टू आर्टिकल फाइव से लेकर के इलेवन, ठीक है। पार्ट वन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, तो उसमें भारत और उसके जो संघ क्षेत्र हैं उनके बारे में बताया गया है, राज्य और संघ क्षेत्र वन से लेकर फोर आर्टिकल, तो वो भी हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किए हुए हैं। इसके अलावा नागरिकता है पार्ट सेकंड में। पार्ट थर्ड में क्या है, तो फंडामेंटल राइट्स हैं, आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर थर्टी फाइव तक वो हमको मिल जाते हैं। फर्दर फिर आगे हम डेली डेली डिस्कस करेंगे तो सारा कुछ यहाँ पे कवर हो जाएगा। भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू किए गए हैं, तो नाइनटीन फिफ्टी को डेफिनेटली। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है एनफोर्स होता है, ठीक है, हमारा संविधान लागू होता है, तो ये क्या है, सिटीजनशिप, किस सिटीजनशिप का डिस्क्रिप्शन हमें कहाँ मिल रहा है, संविधान में ही मिल रहा है ना। तो जब संविधान लागू होगा तभी क्या होगा, हमारा क्या है, नागरिकता का प्रावधान भी लागू हो जाएगा, है ना। आगे बात कर लेंगे, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है, तो भारतीय संविधान केवल एकल नागरिकता क्या करता है, प्रदान करता है। यानी कि जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, यूएसए में क्या होगा, एक तो वो व्यक्ति क्या कहला जाएगा, यूएसए का सिटीजन कहलाएगा, ठीक है। इसके अलावा यूएसए के जो फिफ्टी स्टेट्स हैं तो उनमें से जिस स्टेट का है फिर वो वहाँ का सिटीजन होगा, तो इसको डुअल सिटीजनशिप बोल रहे हैं। जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है, हमें क्या है, सिर्फ और सिर्फ कौन सी सिटीजनशिप है तो वो इंडियन सिटीजनशिप। अब जो लोग कोई एमपी से है, कोई यूपी से है, तो ऐसा नहीं है कि हम बोलेंगे कि हमें नागरिकता मिली है मध्य प्रदेश की और फिर हमें नागरिकता मिली है भारत की, तो ऐसा नहीं है। हमारे पास क्या है, एकल नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप है। और ये हमने कहाँ से बोरो की है, तो ये हमने ली है ब्रिटेन यानी कि इंग्लैंड से। ओके, बात करते हैं, वही आ गया हमारा अगला क्वेश्चन, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा को किस देश से अपनाया गया है? सो, भारत में एकल नागरिकता की जो अवधारणा है गाइज, इसको कहाँ से लिया गया है, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि इंग्लैंड से।
ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से और क्या क्या लिया गया है? तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो हमारी आज संसद है वो, इसके अलावा cabinet system, rule of law, इसके अलावा legislative procedure, office of CAG, this is the most important. CAG जो है ना, controller and auditor general of India, ये ऑफिस भी ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से ही लिया गया है। करंटली इंडिया के जो कॉन्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं वो है मिस्टर गिरीश चंद्र मुर्मू, जो कि पहले जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर भी हुआ करते थे। 8 अगस्त 2019 को उन्होंने ये कार्यभार जो है संभाला था, 8 अगस्त 2020 को। इसके अलावा हम बात करें और जो कैग से रिलेटेड जो आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो है आर्टिकल 148। अब यहाँ पर अमेरिका की भी बात हुई है, यूएसए की हम थोड़ी सी बात कर लेंगे। अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन में हमने फंडामेंटल राइट लिए हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी लिया है, जैसे कि हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या है, इंडिपेंडेंट है सभी से। इसके अलावा जुडिशियल रिव्यू की प्रोसेस जो है यहाँ पर मिली है हमें, कहाँ से, यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से। साथ ही साथ रिमूवल ऑफ जजेस of supreme court and the high court. अब ये जो प्रोसेस होती है वो क्या होती है, हालांकि वो इम्पीचमेंट ही होता है, प्रोसीजर सेम सिमिलर होता है इम्पीचमेंट की तरह जो कि प्रेसिडेंट पर होता है, लेकिन उसको इम्पीचमेंट वर्ड नहीं बोला गया है, ओके। और इम्पीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट भी हमने यूएसए से लिया है, पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट भी हमने यूएसए से लिया है। अभी यूएसए के प्रेसिडेंट बने हैं जो बाइडन, कमला हैरिस जो कि पहली फीमेल वाइस प्रेसिडेंट बनी है यूएसए की। और जो प्रियम्बल है, प्रियम्बल की अवधारणा भी हमने अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से ही ली है। बात कर लें हम यहाँ पर रशिया, ठीक है, रशिया भी दिया हुआ है यहाँ पर, तो हमने रशिया से क्या लिया है, उस समय वो सोवियत यूनियन हुआ करता था, तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं वो भी हमने, मौलिक कर्तव्य भी यहाँ से लिए हैं। और आइडियल ऑफ जस्टिस जो कि हमारा प्रियम्बल में है ना, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस, ये भी कहाँ से लिया है हमने, रशिया यानी कि सोवियत यूनियन के कॉन्स्टिट्यूशन से। एट लास्ट हम देख लेंगे फ्रांस से, यानी कि फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है, तो यहाँ पर हमने लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी का जो आइडिया है ये भी कहाँ से लिया है, प्रेम्बल में जो है हमारे वो फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से ही हमने लिया है, ठीक है। तो इतना आप यहाँ से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, किस देश में जो है दोहरी नागरिकता का सिद्धांत अपनाया गया है। तो दोहरी नागरिकता इन इसमें से अगर हम देखें तो अमेरिका, इसके अलावा कभी ऐसा हो जाए कि बेसिकली तो अमेरिका हमेशा मिलेगा ऑप्शन में, अगर कभी नहीं होता है ना तो ऑप्शन में आप एक और क्या लगा के आएंगे, स्विट्ज़रलैंड, ठीक है। स्विट्ज़रलैंड भी आप ऑप्शन में लगा सकते हैं अगर ऑप्शन में होगा तो, ठीक है। इसके अलावा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ और सिर्फ सिंगल सिटीजनशिप यहाँ पर दी गई है। हमें कौन सी सिटीजनशिप दी गई, सिर्फ और सिर्फ इंडियन, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे भारत में नागरिकता हासिल करने के कौन से तरीके हैं, कौन से वैध तरीके हैं। तो मैंने आपको पांच बताए थे। एक तो बताया था मैंने आपको बाय बर्थ, तो वो भी यहाँ पर है जन्म से। बाय डेसेंट, तो वो भी मैंने आपको बताया था वंश के आधार पर। क्षेत्र समाविष्टि यानी कि इनकॉर्पोरेशन ऑफ अ टेरिटरी, कोई भी नई टेरिटरी पार्ट बनती है इंडिया का, तो जो गवर्नमेंट है shall specify the person of that territory who shall be the citizen of India. तो उसमें जो सिटीजन होंगे उस टेरिटरी के, उनको गवर्नमेंट क्या करेगी, प्रोवाइड कराएगी, मतलब बेसिकली वो अपने आप ही सिटीजन बन जाएंगे इंडिया के। इसके अलावा दो प्रोसेस ऑफ और आपको याद रखनी है, by registration and by naturalisation. तो ये पांच तरीके हैं इंडियन सिटीजनशिप एक्वायर करने के। तो डी हमारा आंसर होगा सारे के सारे, है ना। भारत की नागरिकता किस प्रकार से समाप्त हो सकती है? तो टर्मिनेशन ऑफ द सिटीजनशिप, तो हम स्वेच्छा से उसका त्याग कर दें, बर्खास्त कर दिया जाए या फिर नागरिकता से वंचित कर दिया जाए। तो डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो रिनंसिएशन, टर्मिनेशन एंड डेप्रीवेशन, तो ये क्या है, तीन तरीके हैं सिटीजनशिप इन तरीके से समाप्त हो सकती है। तो या तो क्या हो, कोई भी इंडिया का सिटीज़न हो, ठीक है, वो क्या करे, किसी एक दूसरी कंट्री की क्या कर ले, सिटीजनशिप ले ले और इंडिया की सिटीजनशिप को क्या कर दे, डिक्लेयर कर दे कि वो छोड़ रहा है, ठीक है, और अच्छे से मतलब ये अच्छे से डिक्लेयर कर दिया तो ये अच्छा तरीका होगा। इसके बाद क्या होगा, अगर कोई व्यक्ति जो है इंडिया का सिटीज़न होते हुए किसी दूसरी जगह पर उसने क्या कर दिया है, सिटीज़नशिप ले ली है, तो उसकी जो सिटीज़नशिप है वो क्या हो जाएगी, सीज हो जाएगी, अपने आप उसको टर्मिनेट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला हम देखेंगे भारतीय नागरिकता से संबंधित विषयों को लेकर भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय उत्तरदायी है। अच्छा क्वेश्चन है ये, तो ये है गृह मंत्रालय यानी कि होम मिनिस्ट्री। और अभी हमारे जो गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं, वो कौन है, तो ये हैं मिस्टर अमित शाह, ये याद रखिएगा। सितंबर 2000 में भारत सरकार द्वारा विदेशी भारतीय नागरिकता के संबंध में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो ये थे एल एम सिंघवी। एल एम सिंघवी की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति बनाई गई थी भारत सरकार द्वारा, जो विदेशी भारतीय नागरिकता के संबंध में थी, ठीक है। अध्यक्ष कौन थे? एल एम सिंघवी। प्रवासी भारतीय नागरिक किसे कहते हैं? तो प्रवासी भारतीय नागरिक हम बात करें PIO, person of Indian origin, तो किसे कहा जाता है? गृह मंत्रालय द्वारा 2002 के बाद से PIO, person of Indian origin card धारक के रूप में दर्ज किया गया कोई भी व्यक्ति क्या कहलाता है? प्रवासी भारतीय नागरिक कहलाता है, ठीक है। PIO is a person of Indian origin और ancestry who was और whose ancestors were born in India और other states but have Indian ancestry but is not a citizen of India and is citizen of another country. तो उसको क्या कहा जाएगा? पीआईओ जो है यहाँ पर क्या कहा जाएगा? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ठीक है।
अगला हम देख लेंगे पीआईओ और ओसीआई का विलय कर भारतीय विदेशी नागरिकता कार्ड होल्डर ओसीआईसी जो है योजना कब शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है 2002 में। कब शुरू कर दी गई है? ये 2002 में शुरू कर दी गई है। ओसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Overseas citizen of India. क्या होता है? ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, ठीक है। सो ये हमें याद रखना है। इसके अलावा हम बात करेंगे नागरिकता जो है प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो नागरिकता, देखिए नागरिकता के बारे में हम बात करें तो इससे रिलेटेड जितने भी जो राइट्स दिए गए हैं वो पार्लियामेंट को दिए गए हैं, यानी कि संसद को दिए गए हैं। अभी हम डिस्कस करेंगे जो हमारा एक्ट है 1955 का, उसमें नागरिकता या फिर नागरिक बनने के लिए निम्नलिखित शर्तों में से एक आवश्यक शर्त क्या है? तो सदस्यता, डेफिनेटली राज्य की सदस्यता जो है एक आवश्यक शर्त जो है यहाँ पर हो जाती है। किसी अनुच्छेद, किस अनुच्छेद के अंतर्गत कहा गया है कि व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है वो भारत का नागरिक होगा? अंडर द आर्टिकल 5, ठीक है। सो कोई भी व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है वो क्या होगा? भारत का नागरिक होगा। पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो ये है अंडर द आर्टिकल 6। किस आर्टिकल में है? 6 में। Right of citizenship of certain person who have migrated to India from the Pakistan. अब इसमें भी अलग अलग हैं, तो जो 1935 से रिलेटेड है, फिर इसके बाद जो 19 जुलाई 1948 से पहले माइग्रेट होकर के आए हैं, फिर जो 19 जुलाई 1948 के बाद आए हैं उस डेट पे आए हैं, तो उस अकॉर्डिंगली जो है यहाँ पर प्रोविजंस दिए गए हैं। वह व्यक्ति जो पाकिस्तान स्थानांतरित हुआ हो लेकिन बाद में लौट आया हो, भारत का नागरिक बन सकता है, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो ये कहा गया है अनुच्छेद 7 में। Right of citizen of certain migrants to Pakistan, ठीक है। भारतीय मूल के माता पिता या दादा दादी होने पर एक व्यक्ति को भारत की नागरिकता दी जा सकती है, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? ये कहा गया है under the article 8। Right of citizenship of certain person of Indian origin residing outside India, ठीक है। इसके अलावा आर्टिकल 10 भी अगर देख लें तो हम continuance of the right of citizenship article 10 में है। ओके, आर्टिकल 11 में क्या है? सो आर्टिकल 11 जो है it empowers the parliament to make a law on the subject of the acquisition and termination of the Indian citizenship. तो आर्टिकल 11 जो है एम्पावर करता है पार्लियामेंट को कि वो लॉ बनाए जो भी सब्जेक्ट रिलेटेड हैं किससे, सिटीजनशिप एक्वायर करने के और सिटीजनशिप के टर्मिनेशन से। तो आर्टिकल 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए बात करेंगे कौन सा अनुच्छेद स्वैच्छिक आधार पर भारत की नागरिकता समाप्त करने के प्रावधान रखता है, तो ये है आर्टिकल नाइन। आर्टिकल नाइन क्या है? It says that a person shall be deprived of citizenship of India if he voluntarily acquires the citizenship of a foreign state. किसी दूसरी कंट्री के हमने वो सिटीजनशिप ले ली है, हमने हमारी इच्छा से, स्वेच्छा से, मर्जी से जो है क्या कर दिया है, सिटीजनशिप को डिप्राइव कर दिया है, तो ये है किस आर्टिकल में, अंडर द आर्टिकल नाइन। अनुच्छेद दस भारतीय नागरिकता की नागरिकता प्रमाणित करने का उत्तरदायित्व किसे सौंपता है? तो ये सौंपता है संसद को। ठीक है, किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है? अभी जस्ट मैंने आपको बताया है, ये है अंडर द आर्टिकल इलेवन। संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब लागू किया था? तो ये था इंडियन सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955। ठीक है, तो ये क्या करता है, ये जो प्रोविजंस हैं उनको एलैबोरेट करता है। किस चीज़ के provision? Acquisition of the citizenship and the termination of the Indian citizenship. ठीक है, 1955 में जो है ये एक्ट आया था। फिर इसके अंडर ही वो पांचों जो तरीके हैं जो मैंने आपको बताए थे, by birth, by descent, by registration, by naturalisation and by incorporation of the territories, इसे अंडर दिए गए हैं कि इनके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, एक्वायर कर सकते हैं इंडियन सिटीजनशिप। फिर बाकी के तीन तरीके थे, टर्मिनेशन था, डेप्रीवेशन था और रिनंसिएशन था, जिसके थ्रू क्या हो सकती है, टर्मिनेट हो सकती है इंडियन सिटीजनशिप। हाल ही में नागरिकता संशोधन कानून कब लागू किया गया है? तो ये 2019 में लागू किया गया है। सभी को पता होगा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट CAA को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट यहाँ पर कोविड से पहले हुआ था, है ना। 2019 में जो है पार्लियामेंट ने जो है इसको पास कर दिया था 11 दिसंबर 2019 को, और प्रेसिडेंट का असेंट भी मिल गया था 12 दिसंबर 2019 को। And the amendment act makes the foreign illegal migrants of six religious communities Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi and Christian from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan eligible for the Indian citizenship. ठीक है, और भी प्रोविजंस हैं बट इतना आपको जानना यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। कितने वर्षों तक बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो बिना किसी इन्फॉर्मेशन के सात वर्षों तक अगर आप outside outside the India reside कर रहे हैं तो आपकी सिटीजनशिप को क्या कर दिया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा, टर्मिनेट कर दिया जाएगा। निम्न में से कौन से अधिकार विदेशियों को प्राप्त हैं? सो हम बात करेंगे निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में सिटीजनशिप रिलेटेड कुछ अधिकार हैं जो विदेशियों को भी प्राप्त हैं, तो ये है अंडर द आर्टिकल ट्वेंटी। वो उसको हम फर्दर डिस, डिस, डिस्कस करेंगे नेक्स्ट हमारे वीडियो में, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये related to the fundamental right है। ठीक है, सो गाइज ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो, इसे जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe करना नहीं भूलेगा। Okay guys, thank you.